S.C.H.T. Act को समाप्त करने, परमोशन में आरक्षन के बिरोध और सरवन सरक्षा आयो के गठन की मांग को लेकर, रहिवार को टाउन होलिस्टेट गांधी प्रतीमा के समक्ष सरवन एक्ता परिसद और परशुरान सीना के कारिकरताओं ने पुद्धि शुद्धी यगे के इस औसर पर भारी संख्या में सरवन एक्ता समीती के सदस्य मवजूद रहे। इस संबन्ध में गोरक्पु न्यूज सन्वादाता से बात करते हुए डॉक्टर केसी पांडे ने कहा। सबन एक्ता परिसद पूरे सबन समाथ के साथ ही मुफलिम समाज को, पिछडे समाज को, आती पिछडे समाज को सबको एक जुट करके हम लामबंद कर रहे हैं और यह लडाई रुकने वाले नहीं है क्योंकि यह लडाई जो है वो 78 परिफेंट लोगों के हीतों की लडाई है आप 78 परिफेंट लोगों के हीतों पर कुठारा घात करके जिस प्रकारफे काला कानून लादे हैं उससे पूरा का पूरा देश का यह समाज जो है सबन समाज आक्रोफित है सबन समाज सबन एकता परिशत के कारेकरताओंने आज एह हवन करके जिसमें परशुराम फेना और खिल वारती ब्राहमन महासभा के कारेकरता भी सामिल है इसके साथ ही परमोशन में आरक्षन लगू करके पर्तिभाओं को हनन करने का गंदा खेल खेला जा रहा है एक फाथ भरती हुआ सबन समाज का नौजमान उचपरासी ही रह जाएगा और उफी के फाथ भरती हुआ जो दलित समाज का है उफ का अधिकारी बन जाएगा इस प्रकार से कार छमता जो है दुस्प्रभावित होगी और परमोफन में आरच्छन के खिलाब भी होन है और सबन आयोग का गठन देश में अल्पसंखेक आयोग है देश में अनसुचिजाज जनजात आयोग है देश में पिषा वर्ग आयोग है देश में महिला आयोग है देश में बाल विकास आयोग है फारे आयोग तो बन गए लेकिन एक तरब तुमें फी फ्टी का काला कानू कि बगएर किफिजाद के फाई आर को रहो ग्रफतार कर लो समझ समाज के लोगों को अब दूफरे तर्फ सब्ण आयोग का गठन तुम नहीं कर रहे हो हमारी सुनवाई कहां होगी परमुफन में आरचन कि खिलाई हमार कौन आयोग सुनवाई हमारी करेगा हमको नाजात तरी बनाओ डाक्टर केसी पांडे पूरु मंत्री उत्रप्रदेश सरकार